ठीक है जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इस लेक्चर में हम देखेंगे कि मॉडल ट्रेन करने के बाद किस तरीके से प्रेडिक्शन की जाती है और कैसे वेरीफाई किया जाता है कि मॉडल सही तरीके से ट्रेन है या नहीं, या कितने किस्म के उसके चांसेस हैं। इसके अंदर आप मेरे साथ coding भी करेंगे और हम मिलके कोड्स को देखेंगे भी कि किस तरीके से डिफरेंट मेथड्स आपको बताते हैं कि आपका मॉडल सही तरीके से ट्रेन हुआ भी है या नहीं हुआ। ठीक है, अब यहाँ तक जितने भी हमने काम किए वो थे मॉडल ट्रेन करने की, कि हमारा मॉडल ट्रेन हो गया है, हमारा मॉडल सेव हो गया है, ट्रेन हो गया। अब प्रेडिक्शंस के पीछे चलते हैं। आपको स्टार्ट में याद होगा कि हमने टेस्ट इमेजेस रखी थी चेक करने के लिए कि उसकी प्रेडिक्शन कैसे आती है। फॉर एग्जाम्पल, अब यहाँ पे हम टेस्ट अंडरस्कोर इमेजेस को अगर गौर से देखें कि ये इमेजेस कौन सी हैं टेस्ट इमेजेस, तो अगर मैं इसको सिंपली यहाँ पे इस तरीके से प्रिंट करूं तो these are some kind of images. अगर मैं इसकी शेप लूं तो ये हमें ये बताएंगे कि दस हजार ऐसी इमेजेस हैं जिनका साइज वही है। और अगर इनके लेबल्स देखें तो टेस्ट अंडरस्कोर लेबल्स हमारे पास शेप उनकी देखूं तो वो दस हजार है सिर्फ। इसका मतलब ये है कि हमारे पास दस हजार लेबल्स यानी कि इंग्लिश सॉरी न्यूमेरिक लेबल्स हैं जीरो से टेन नाइन तक, जो हर इमेज के साथ एसोसिएटेड हैं, यानी कि इन इमेजेस के साथ एसोसिएटेड हैं। पहले तो हम मॉडल डॉट प्रेडिक्ट करके डॉट प्रिडिक्ट, जो हमारा पुराना तरीकाकार था जब भी हम प्रेडिक्शन करते थे, आपको याद होगा साइकिट लर्न के अंदर, पिछला तो चलो neural network का काम गया गुजर जो हमने ट्रेन किया मॉडल। अब प्रेडिक्शन जो है ये सिमिलर हर किसी मॉडल की तकरीबन सेम ही चलती है। So now we will see कि हमने यहाँ पे मॉडल डॉट प्रेडिक्ट लगाया, टेस्ट इमेजेस पे हमने सारे के सारे दस हजार टेस्ट इमेजेस को प्रिडिक्ट किया, ठीक है, और उसको मैंने प्रेडिक्शंस के अंदर स्टोर कर दिया, ठीक है। Let's see, ये हमारे पास मॉडल ट्रेन होने के बाद दस हजार इमेजेस पे 1.4 सेकंड में प्रेडिक्शंस हुई। कल वाला एक क्वेश्चन कि अगर मॉडल हम किसी का ट्रेंड पकड़ लें तो हम अपनी इमेजेस पे उसको लगाना चाहें तो कितना टाइम लगेगा। You can see here कि अगर मॉडल ट्रेन करने में मुझे कोई पंद्रह से बीस मिनट लगते हैं तो ये एक डेढ़ सेकंड का काम है प्रेडिक्शन करना। और जाहिर बात है इमेजेस का साइज भी छोटा है, still it takes less time. अब प्रेडिक्शन मैंने कर ली है यहाँ पे, let's see कि किस तरीके से ये काम चलता है। मैं यहाँ पे प्रिडिक्शन के अंदर से जीरो नंबर यानी कि सबसे पहली इमेज जो हमने प्रिडिक्ट की है उसका लेबल निकालने लगा हूं, क्योंकि प्रिडिक्शन एट the end ये भी लेबल्स ही है ना।
ठीक है, उसका लेबल हमारे पास कुछ इस तरीके से आ रहा है। ये हमारे पास प्रेडिक्शंस आ रही हैं। प्रेडिक्शन के अंदर जीरो टेस्ट इमेजेस को हमने प्रेडिक्ट किया है तो हमारे पास कुछ इस तरीके से पूरी की पूरी एक लिस्ट आ रही है। अगर मैं इसी को आपको एक और तरीके से दिखाऊं, टेस्ट लेबल्स, और इसके अंदर जीरो को करूं, ये हमारे पास नाइन आ रहा है। सो हमारे पास यहाँ पे कौन सी ऐसी चीज है जो अभी इस वक्त स्टिल मिसिंग है? समझ आ रही बात की कोई कि नहीं? हमने मॉडल डॉट प्रिडिक्ट कर लिया, हमने प्रिडिक्शन का कोई भी एक तरीकाकार निकाल लिया। अब यहाँ पे हमारे पास क्या आ रही हैं ये चीजें, ये जो प्रिडिक्शन आ रही है ये कितनी वैल्यूज अगर आप गौर करें तो हमने कौन सा एक्टिवेशन फंक्शन यूज किया है? Soft max. At the end मैं आपको दोबारा से वापस थ्योरी पे लेके जाता हूं, मैं इस वजह से इस, इस चीज को खंगार रहा हूं। यहाँ पे हमने कौन सा यूज किया है? सॉफ्ट मैक्स। कितनी क्लासेस है हमारे पास? दस। और ये क्या करता है? रिलेटिव प्रोबेबिलिटी देता है। याद करें लेक्चर कि सारी की सारी क्लासेस की प्रोबेबिलिटी देता है, उसमें जिसकी सबसे ज्यादा प्रोबेबिलिटी है दैट इज आवर नंबर। ऐसे ही है, कोई गलत तो नहीं मैं कह रहा ना? चलें अब चेक करते हैं। मैंने यहां पे प्रिंट किया और मेरे पास आ गया ये इतनी क्लासेस की वैल्यूज, ठीक है। सबसे ज्यादा प्रोबेबिलिटी किसकी है इसमें अगर आप गौर करें? नाइन की, क्योंकि ये सिर्फ माइनस जीरो वन है ई की पावर, तो यही तो यहां पे लेबल है ना। समझ आई बात की? चलो इसका एक और तरीका आपको सौखा तरीका बता देता हूं। अगर आपके पास नमपाई है, उसके अंदर आर्गुमेंट मैक्स, आर्ग मैक्स का एक फंक्शन लगाएं और आप प्रेडिक्शन जीरो करें तो आपके पास उसकी वैल्यू आ जाएगी कि कौन सा लेबल है उसमें से। ठीक है, मतलब ये पूरी की पूरी एक जो आपके पास सीरीज है इसका कितनवा इंडेक्स सबसे ज्यादा वैल्यू का हामिल है, आर्गुमेंट विद द मैक्सिमम वैल्यू। तो हमारे पास कौन सा है वो? नाइन्थ लेबल है। समझ आ गई बात की क्या चल रहा है यहाँ पे? चलें एक और काम करते हैं, टेस्ट लेबल नंबर पचास, उसको मैं देखता हूं, ये है चार। अगर यहां पे भी मैं पचास करूं तो ये भी चार है, ठीक है। अब मुझे एक बात बताएं, can we draw a confusion matrix here, या पॉसिबल नहीं है? तो कैसे ड्रॉ करेंगे, जरा हो जाए मुकाबला, क्या ख्याल है? मतलब ये कि हमारे पास प्रेडिक्शन सही आ रही है, अगर हम यहाँ पे कंफ्यूजन मैट्रिक्स एक ड्रॉ कर लें तो हमारे पास इजीली नहीं हो जाएगा सारा काम।
और आज आपको जो मैंने ट्रिक बतानी है, कल भी मैं भूल गया था, ये जो मैं छोटे छोटे बीच में सवाल पूछ रहा होता हूँ ना, इसका आसान तरीका वी एस कोड इनसाइडर है, जो कल मैंने आपको बताना याद नहीं रहा कि किस तरीके से उसको बना सकते हैं। खैर हमारे पास कुछ इस तरीके से सी एम है, इसको हम प्रिंट करते हैं। लेट्स सी हमारे पास क्या आता है। यहाँ पे फिलहाल एरर आ रही है, क्यों एरर आ रही है we will see. Argument test labels, x is one, prediction, np arguments, predictions, and then x is one. Confusion matrix है, tf math से निकला, cm के अंदर प्रॉब्लम है, x is one is out of bound of array of dimension one, so this is not working. Let's see another way to do this. ये वाला कोड मुझे कोई नहीं याद, मैं पहले बता रहा हूँ कंफ्यूजन मैट्रिक्स का, and I am copying and pasting here from ChatGPT. हमारे पास ट्रू लेबल्स जो हैं वो हैं टेस्ट लेबल्स यहाँ पे, और प्रेडिक्टेड लेबल्स जो हैं वो हमारे पास प्रेडिक्शंस हैं। ठीक हो गया। Then again, confusion matrix test predictions, classification matrix can't handle a mixture of multi-class and continuous multiple out targets. I will just copy and paste this thing. वो कहते हैं प्रेडिक्शंस को आप कन्वर्ट कर लें। Predictions and X is equal to 1 argmax, yes here it is. तो ये कोई तीन चार मिनट लगते हैं आपको बनाने के लिए if you know what you are doing. तो ये कंफ्यूजन मैट्रिक्स है जनाब आपके पास, इसको तो पढ़ने आता है आपको, कोई मसला तो नहीं है। कोड मैं नोटबुक का सारा आपको दे दूंगा, दैट्स नॉट अ प्रॉब्लम। और आजकल मैं कोड पे ज़्यादा फोकस नहीं कर रहा, सिर्फ आपको थ्योरी समझा रहा होता हूँ कोड के थ्रू। बाकी सारा कुछ चैट जीपीटी और बाकी जो मैंने वी एस कोड इनसाइडर आपको बताया वहां से भी मिल जाएगा। This is the confusion matrix of fashion MNIST data. यहाँ पे आपका जीरो से नाइन तक लेबल्स हैं, टी शर्ट से लेके नीचे तक। मैंने इसको क्लास में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है, यहाँ पे टी शर्ट से यहाँ तक। अब कंफ्यूजन मैट्रिक्स क्या बताता है, ये जितने भी लेबल्स हैं ये बता रहा है कि जब कोई चीज टी शर्ट टॉप थी और वो टी शर्ट टॉप ही कंसीडर हुई, वो 885 इंस्टेंसेस हैं, ठीक है, आउट ऑफ 10,000। जब वो ट्राउजर हुई ये 4 है, फिर 17, 41, ये हमारे पास डिफरेंट वैल्यूज हैं आपकी प्रेडिक्शन की गलत साबित होने की, क्योंकि एक्यूरेसी 89% है ना, जो 11% गलत है वो क्या है, वो यही चीजें हैं अगर आप गौर करें, ठीक है। और लकीली हमारे पास यहाँ पे कोई इतनी ज्यादा रॉन्ग वैल्यूज नहीं है, अंडर 100 ही जा रही हैं, so it's not a big deal. लेकिन इसकी एक्यूरेसी अगर आप बढ़ाएंगे तो आपके पास और भी अच्छा रिजल्ट आएगा। What you can do for that, आप सिंपली हर डेटा को ऑगमेंट करके देख लें, and after making this confusion matrix आप ऑगमेंटेशन के बाद अपने मॉडल को ट्रेन करके देखें, अगर ये चेंज होती हैं दैट्स ग्रेट, अगर नहीं होती देन जाहिर बात है जितनी एक्यूरेसी आ गई दैट्स इनफ। अब ये सारा कुछ रिवर्स इंजीनियरिंग में, या जिसको हम बोलते हैं कि एक चीज फाइंड आउट करके टॉप डाउन अप्रोच में जाने का तरीका क्या है, यहाँ पे अगर आपके पास नंबर बहुत कम आ रहे हैं और यहाँ पे ज्यादा आ रहे हैं, यानी कि आपका confusion matrix darker colour show कर रहा है other than the diagonal line, तो इसका मतलब आपका मॉडल गलत परफॉर्म कर रहा है, आपका मॉडल ठीक परफॉर्म नहीं कर रहा। और ये उसी चीज की अक्कासी है जो हमारे पास यहाँ पे एक्यूरेसी की वैल्यू आई थी टेस्ट की, विच इज 89%। ये एक्यूरेसी है। एक्यूरेसी का मतलब क्या होता है आपको याद है? प्रिसीजन स्कोर, रिकॉल स्कोर, एक्यूरेसी, सारी चीजें याद है ना, positive, negative and so on so forth. अब टेस्ट एक्यूरेसी का मतलब है कि जो शो किए हैं वो एक्यूरेट कितने हैं, ठीक है। अब जो नहीं सही आ रहे उसके लिए डिफरेंट मैट्रिक होगा, सही है। अब यहाँ पे हमारे पास टेस्ट एक्यूरेसी आ गई, हमने क्योंकि मॉडल डॉट इवैल्यूएट करके एक्यूरेसी ले ली। अगर हम मॉडल के दौरान मैट्रिक्स के अंदर एक्यूरेसी के बजाय प्रिसीजन या रिकॉल रख देते तो वो हमारे पास कैलकुलेशन में आनी थी।
समझ आई बात की? तो आप उसको उस तरीके से चेक कर सकते हैं कि आपके मॉडल के अंदर प्रिसीजन या रिकॉल स्कोर कितना है, उसकी बेस पे चेक कर लें। सेकंड क्या होगा, आप अब इस एक्यूरेसी को बढ़ाने के लिए you can also play with these things. आप यहाँ पे लेयर्स बढ़ा दें अगर एक्यूरेसी को अच्छा करना है, या आप ईपॉक्स बढ़ा दें। जैसे अभी मैंने ईपॉक्स रखे थे दस, अगर हमारे पास एक्यूरेसी आ रही है यहाँ पे वैलिडेशन की एक्यूरेसी नाइन जीरो, तो मैं अगर ईपॉक्स को बढ़ाऊं तो लेट्स सी हमारे पास क्या होता है। मैं यहाँ पे बीस रख देता हूँ ईपॉक्स और बैच साइज में थोड़ा कम करके सिक्सटीन कर देता हूँ। पहले अठारह सेकंड में एक चला था, अब इसको थोड़ा सा ज्यादा टाइम लगेगा और तीस बत्तीस सेकंड लगेंगे, but it will working fine. तो हमारे अगर ये बीस ईपॉक्स चल के इसकी एक्यूरेसी कम होती है या ज्यादा होती है तो वही असर हमें कहाँ पे नजर आएगा, हमारी इन चीजों पे नजर आएगा कि एक टी शर्ट को प्रेडिक्ट करने के कितने इसके चांसेस अच्छे हैं। ठीक है, सो बेस्ड ऑन दैट हम कंफ्यूजन मैट्रिक्स बनाते हैं। एट द एंड सारी की सारी गेम आती है कि ये पड़ी है पिक्चर, बताओ ये क्या है। वो कहता है कि टी शर्ट है, अगर आपका आंसर भी टी शर्ट है उसको एक नंबर मिल गया। अगर वो कहता है ट्राउजर है और वो है टी शर्ट तो वो नंबर यहाँ पे आ जाना है। ठीक है, and same goes for the other side. तो हमारा सारे का सारा काम इसको प्रेडिक्शन को, एक्यूरेसी को अच्छा करने के लिए होता है। और यूजुअली लोग ये कहते हैं कि अगर यहाँ पे सिंगल नंबर वैल्यूज है ना, यानी कि वन से नाइन तक, देन इज प्रिटी फाइन। अगर ये डबल नंबर में आ जाती है, यानी कि लेस देन हंड्रेड, और आप थाउजेंड्स की बात कर रहे हैं सैंपल्स की, तो स्टिल इट्स फाइन, लेकिन इट कैन बी इम्प्रूव्ड। तीन नंबर में तो आनी नहीं चाहिए, मोर देन हंड्रेड तो होना ही नहीं चाहिए ना, ये जो गलत प्रेडिक्शंस हैं इनको। ठीक है, समझ आ गई बात की? अब ये सारी चीजें आप खुद चेक कर सकते हैं। Then there are many other things जो आप अपने तरीके से भी चेक कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल जो आउटपुट्स हैं वो कैसे देखेंगे, जैसे मुबीन ने एक पॉइंट रेज किया और I was going to say that one. अगर आप गौर करें, शर्ट एंड टी शर्ट, सिर्फ बाजुओं का फर्क है, मैंने स्टार्ट में आपको बताया था। अगर आप गौर करें इस डेटा सेट पे, सिर्फ बाजुओं का फर्क है। ये टी शर्ट है, ये पुल ओवर है, और यहाँ पे एक शर्ट भी पड़ी हुई है। सो जीरो टू एंड क्या था उसकी क्लासिफिकेशन, जीरो, और आपके पास पुल ओवर है ये वाला two, then three four five six, zero two और सिक्स के अंदर तकरीबन ये देखें, ये चेक करें, एक ये वाला सिक्स नंबर लेवल, इसको गौर से देखें, ठीक है, और आपका टू नंबर लेवल एंड जीरो, ये तकरीबन मिलते जुलते हैं अगर गौर करें। और मॉडल को भी ये मिलते जुलते ही लग रहे हैं, कैसी मजे की बात है, आँखों को तो लग ही रहे हैं, मॉडल को भी गौर करें जरा। टी शर्ट और शर्ट के अंदर एक सौ अट्ठावन का फर्क है कि जो टी शर्ट थी उसको उसने शर्ट दिखा दिया।
इतना तो बनता है ना, हम खुद भी पैकिंग करते हुए ऐसी गलती कर ही लेते हैं ना अक्सर औकात, तो ये वही चीज़ है। अगर पुल ओवर्स और शर्ट्स को देखें, वही चीज़ पुल ओवर्स जैसे हमारी स्वेट शर्ट्स वगैरह, ठीक है, वो यहाँ पे आ जाए तो आप चेक करें उसकी भी 90 है। अगर कोट और शर्ट को देखें तो रियलिटी में 57 उतनी गलती है, वो यहाँ पे आ रही है। फिर सैंडल और स्नीकर के पास गलती है, मतलब जो बनती हुई गलती है वही नजर आएगी आपको। और यहाँ पे पुल ओवर्स एंड वही चीजें, मतलब जो यहाँ पे होंगी वो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, ठीक है। पुल ओवर था और यहाँ पे शर्ट है वो 53, ठीक है। अब आपने एक काम करना है, ये इस लाइन के ऊपर फॉल्स पॉजिटिव होते हैं या फॉल्स नेगेटिव होते हैं, ये आपने देखना है। और इस लाइन के नीचे ये जो डार्कर कलर है, डार्कर कलर है, इसके नीचे फॉल्स पॉजिटिव होते हैं या फॉल्स नेगेटिव होते हैं, और वो क्या चीजें हैं। रीजन ये है कि यहाँ पे अगर 53 नंबर है ना, अगर पुल ओवर था और टी शर्ट नजर आई, या टी शर्ट थी और पुल ओवर नजर आया, so we can see that here, अगर आप गौर करें, ठीक है। तो we have to find out true label versus predicted label, यानी कि ये ट्रू लेबल था पुल ओवर का और शर्ट हमें मिली है वो, ठीक है, पुल ओवर था और शर्ट मिली, क्योंकि यहाँ पे ट्रू लेबल्स लेफ्ट साइड पे हैं, प्रेडिक्टेड लेबल्स नीचे हैं। So you can have an idea कि रोज जो है वो करेक्ट है और जो कॉलम है यानी कि वर्टिकल चीज है वो हमारी प्रेडिक्टेड है। तो गलती प्रेडिक्टेड से हुई है, ट्रू से नहीं हुई, सही है। तो इस तरीके से हमारी प्रेडिक्शन जो है वो काम करती है। अब अगर आप हमारा जो कंफ्यूजन मैट्रिक्स है इसके अंदर मैंने आपको स्टार्ट में एक चीज बताई थी, predicted versus predicted and then actual versus actual, और अगर एक्चुअल नहीं है और वो प्रेडिक्ट हो रहा है that is true negative, false positive sorry. और इसी तरीके से अगर वो एक्चुअल भी नहीं है तो प्रेडिक्ट भी नहीं हो रहा, वो ट्रू नेगेटिव है। तो यहाँ पे जो सारी चीजें आ रही हैं वो वही चीजें आपको दिखाई जा रही हैं यहाँ। सो एट द एंड ये सारा मामला आपको पता है कि किस तरीके से हैंडल करना है, you can do it really well, और इस पे हमने अच्छा खासा टाइम भी लगाया हुआ है। आप इसके साथ और भी प्ले कर सकते हैं, मेरा मॉडल अभी भी रन कर रहा है, सो इट हैपन्स। अगर आप डेटा को ऑगमेंट करना चाहें, आप डेटा को चेक करना चाहें, आप एक्यूरेसी को देखना चाहें, आप चेक करें, it's already been at 9018 और यहाँ पे आगे चेंज नहीं हो रही, 18 से 13 हुई, फिर वही आ गई, फिर ऊपर जा रही, फिर नीचे जा रही। So I don't see a change here. अगर आप वो तरीका अपनाएं जैसे मैंने आपको बताया था कि आप ईपॉक्स का नंबर चेक कर सकते हैं, then it will be fine for you. आप एक final epoch call back function के साथ यूज कर लें, जो हमने पेशेंस वगैरह ऐड करके नहीं किया था हिस्ट्री के अंदर, so you can use that one. At the end CNN यहाँ पे हमारा इमेज क्लासिफिकेशन का जो एल्गोरिथम है वो यहाँ पे स्टॉप होता है।
और ज़ाहिर बात है ये रन तो करेगा, लेकिन आपको अब समझ आ गई है स्टार्टिंग फ्रॉम कहाँ से स्टार्ट करना है, इमेजेस कैसे रीड आउट होती हैं, और फिर आहिस्ता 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 आगे आप कैसे कन्वोल्यूशनल लेयर बनाते हैं, कैसे फ्लैट इमेज करते हैं, कैसे पूल करते हैं, पूल क्यों करते हैं, फिर जो स्ट्राइडिंग है वो क्या होती है, पैडिंग क्या होती है, और आपका फीचर मैप कैसे बनता है, डॉट वेक्टर कैसे बनते हैं, ठीक है, डॉट प्रोडक्ट जो होती है उसकी बेस पे, फिर बड़े पिक्चर से छोटे पिक्चर में कैसे आया जाता है, फिर जो किनारे होते हैं वो फिल्टर्स कैसे डिटेक्ट करते हैं, क्योंकि वो मैंने आपको बताया कि फिल्टर की एक स्पेसिफिक वैल्यू है, वो मल्टीप्लाई होती जाती है, इस वजह से हमारे पास किनारे आते जाते हैं। डेटा ऑगमेंटेशन मैंने आपको कल बता दिया था, जिसके अंदर आप इमेजेस को रोटेट करते हैं, फ्लिप करते हैं वर्टिकली, हॉरिजॉन्टली, 90 के एंगल पे, 270 के एंगल पे, एंड देन आपके पास डेटा डबल ट्रिपल हो जाता है। तो अगर आप उसको ट्रेन करें, डेटा ऑगमेंटेशन की टेक्निक जो है वो यूज होती है to increase the accuracy of your model, reduce the loss and increase the accuracy. तो ये जो गलतियां हो रही हैं ना नीचे, इसको कम करने के लिए आप डेटा ऑगमेंट कर सकते हैं, यानी कि जितना डेटा ज्यादा होगा उतना अच्छे तरीके से वो लर्न करेगी। एक और तरीका है वो ये है कि अगर इमेजेस का साइज 28 बाय 28 से थोड़ा सा बड़ा हो और पिक्सल ज्यादा हो हमारे पास, then the accuracy will be more. वही चीज कि अगर कोई चीज हमें क्लियर नजर आ रही है, we can differentiate between the things easily. यही चीज कंप्यूटर के लिए है। अब आप खुद गौर करें कि यहाँ पे हम भी कंफ्यूज हो रहे हैं इस जगह पे। अगर आप यहाँ पे गौर करें तो हम भी यहाँ पे कंफ्यूज हो रहे हैं चीजों को लेके। अगर आप गौर करें 9 नंबर और ये 7 नंबर, ये तकरीबन हमें सेम सेम ही लग रहे हैं अगर गौर करें हम तो। यही गलती कंप्यूटर ने की है बेस्ड ऑन द पिक्सल्स। तो कंप्यूटर की गलतियों को बचाने के लिए we can also provide the highest pixel value, लेकिन जाहिर बात है उसको करने के लिए आपको अच्छी खासी जो है वो कुर्बानी देनी पड़ेगी। यहाँ पे एक एग्जांपल मैं आपको दे देता हूँ। अगर आप 28 बाई 28 की जगह पे जो हमारे पास इस वक्त इमेजेस हैं 28 बाय 28 मल्टीप्लाइड बाय 1 की डिमेंशन, तो 28 को 28 के साथ मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास 784 आता है या कम आता है? 784, ये आता है 784। अगर यही तीन कलर की इमेजेस होती हैं यहाँ पे 28 बाय 28 मल्टीप्लाइड बाय 3, तो ये कितने होते हैं जी हमारे पास? कोई मल्टीप्लाई कर सकता है इन्हें? 2352। चलें, ये तो हो गया 28 बाय 28, ठीक है। अब 1920, सॉरी, 1920 बाय 1080, एक एच डी इमेज की बात कर रहा हूं। एच डी इमेज हो और वो सिंगल डायमेंशन की हो तो कितना आंसर आता है, कोई बता सकता है?
दो सौ सात, मतलब two million seventy three thousand and six hundred. ये इतने पिक्सल्स हमारे पास टोटल होने थे एक इमेज के, और यहाँ पे एक इमेज के तेईस सौ बावन है सिर्फ, अगर वो कलर्ड है। यहाँ पे हम ब्लैक एंड व्हाइट को देखें तो ये कितने हैं, सेवन एटी फोर। ये इतने पिक्सल्स हैं हमारे पास सेवन एटी फोर, और ये हैं टू मिलियन प्लस पिक्सल्स। अब अगली बात देखिएगा, जितने पिक्सल्स हैं उतनी वैल्यूज भी हैं। अगर आप इसको इसका गुना निकालें ना तो मिलियन और ये हंड्रेड में है, तो अगर ये प्रोसेसिंग बहुत थोड़े टाइम में हो रही है, जस्ट इमेजिन कि अगर एच डी इमेजेस होती तो क्या हाल होता है। चलें आपको एक और मैं कैलकुलेशन बताता हूँ। मल्टीप्लाइड बाय थ्री अगर ये होता, nineteen twenty multiplied by ten eighty multiplied by three, ये सिक्स मिलियन से अबव वैल्यू होती, सिक्स मिलियन से अबव। और सिक्स मिलियन मैं एक पिक्चर का बोल रहा हूं, एक इमेज का बोल रहा हूं। अब मुझे एक और बात बताएं, अगर ये एक इमेज का इतना है और हम इस इमेज को फॉर एग्जांपल से फॉर एग्जांपल चार लेयर्स में कन्वर्ट कर रहे हैं, चार न्यूरॉन्स की लेयर्स बना रहे हैं, तो इस इमेज को फॉरवर्ड होते होते 24 मिलियन प्रोसेसिंग पैरामीटर से गुजरना पड़ना था। 24 मिलियन की बात कर रहा हूं मैं, सिक्स जीरो, यस, 24 मिलियन के प्रोसेस से गुजरना पड़ना था एक इमेज को। बदले में हमारी twenty eight by twenty eight की इमेज कितनी आसानी से गुजर रही है। यही वजह है कि बहुत ज्यादा लोग आर्टिफिशियल neural network यानी कि CNN के थ्रू इमेज क्लासिफिकेशन को तरजीह नहीं देते। There are other methods out there, ठीक है। कुछ लोग कहते हैं कि ठीक है ट्रेडिशनल मेथड है, छोटे प्रोडक्ट्स के लिए बेहतर है, लेकिन बड़ी इमेजेस के लिए इसके लिए बहुत पावर की ज़रूरत है। और कन्वोल्यूशनल लेयर जो है इसको कितना प्रोसेस करती है वो भी आपको पता है। और एट दी एंड जब आपके पास इंफॉर्मेशन आती है तो आपको कितने न्यूरॉन्स लगेंगे कनेक्टेड लेयर के अंदर जब आपने सॉफ्ट मैक्स का फंक्शन बनाना है और आउटपुट देनी है। जस्ट इमेजिन मिलियंस में न्यूरॉन्स आएंगे एंड देन उनको कंपाइल करना और आगे प्रोसेस करना, इट विल टेक एजेस। और एट दी एंड अगर आप ज्यादा इंफॉर्मेशन कर रहे हैं परफॉर्म तो इसका मतलब है डेटा ज्यादा है। हम डेटा की बात कर रहे हैं, इमेज के साइज में भी डेटा ही है ना। हम डेटा की बात कर रहे हैं, जितना डेटा ज्यादा होगा उतनी एक्यूरेसी भी ज्यादा होगी, ठीक है। क्योंकि जारी बात है हर मैट्रिक का कोई ना कोई वैल्यू आएगी और जहां पे कोई चीज होगी वही मैट्रिक्स का डॉट प्रोडक्ट आपको हाईलाइट करके देगा वैल्यू। और कलर इमेजेस में तो वैसे भी एक्यूरेसी ज्यादा होती है। रीजन क्या है, वहां पे आर, जी और बी ये तीन तीन कलर के आपके पास डेटा मैट्रिक्स आ रहे होते हैं और आप तीनों पे अलग से फिल्टर चला रहे होते हैं। तो इसका मतलब है इमेज क्वालिटी आपकी एक्यूरेसी पे असरअंदाज हो सकती है। लेकिन ये मकसद नहीं है इमेजेस अच्छी हैं और एट द एंड कंप्यूटर की पावर नहीं है, आप कहते हैं एक ही लेयर बना लो कन्वोल्यूशनल टू डी और साथ में मैक्स पूलिंग कर दो, ऐसा भी नहीं होता। So it comes with the hyper parameter tuning. वो क्या है कि आपने कितने न्यूरॉन्स यूज करने, कितने इपॉक्स यूज करने और कितनी वैल्यूज को लेके चलना है। इस वजह से इमेजेस जो हैं वो तकरीबन छोटे साइज की ही ली जाती हैं। एक और बात याद रखें, जब आप मॉडल को ट्रेन कर रहे हैं आपके टेस्टिंग और ट्रेनिंग इमेजेस का साइज सेम होना चाहिए। इसको स्केलिंग बोलते हैं। स्टार्ट में ही अपने इमेजेस के पिक्सल स्केल कर लें अगर आप कभी इमेज क्लासिफिकेशन पे काम करें, क्योंकि डेटा आता है आपके पास रॉ फॉर्म में। सबसे पहले सभी के सभी के स्केल्स आपने बराबर करने हैं, डायमेंशंस बराबर करनी, ठीक है। बराबर नहीं होंगी तो मसला बनेगा, कोई अट्ठाईस की है कोई छत्तीस की है, एक ने ज्यादा वेटेज ले जाना एक ने कम ले जाना। एट दी एंड आपको 24 मिलियन वेट से अगर गुजरना पड़ रहा है और एट दी एंड आपको पता हो कि ये तो मैंने स्केल ही नहीं थी की थी, जस्ट इमेजिन आपके साथ क्या होगा। सो, इस वजह से कैलकुलेशन मैथमेटिकली आप थोड़ी सी पहले कर लेंगे तो वो आपको बेहतर साबित होंगी। सो, मेरा तो मेरे ख्याल से ये ईपॉक अभी भी चल रहा है। लेट मी सी, यहाँ पे अभी हमने ये जी ट्वेंटी ईपॉक चलाए, हमारे पास वही एक्यूरेसी तकरीबन उतनी की उतनी है, एटी नाइन, ठीक है। अब टेस्ट की एक्यूरेसी चेक करते हैं, कोई बड़ा बड़ी है या नहीं बड़ी। यहाँ पे थी जी हमारे पास पहले इतनी थी, मैं एक नया कोड लिखता हूँ ताकि हमें पता चल जाए। उनतालीस, लॉस बढ़ गया है, एक्यूरेसी थोड़ी सी बढ़ी है पॉइंट्स के अंदर अगर आप गौर करें, ठीक है, थोड़ी सी बढ़ी है एक्यूरेसी। चलो जी मॉडल को सेव करने को रहने देते हैं। यहाँ पे टेस्ट इमेजेस की शेप हमें पता है, प्रेडिक्ट करते हैं प्रेडिक्शंस। ये हमारे पास प्रेडिक्शन आ गई, पचास पे चार था, यहाँ पे भी पचास पे चार ही है, दैट्स फाइन। अभी ये वाला कंफ्यूजन मैट्रिक्स दोबारा बनाते हैं नीचे और दोनों को कंपेयर करके देखते हैं। ये हमारे पास बन गया। सो यहाँ पे शर्ट जो है एक सौ पाँच है, गलत, यहाँ पे एक सौ अठावन है, तो पॉइंट टू का फर्क है। और आप चेक कर लें चीज, पॉइंट टू का फर्क है एक्यूरेसी में, पॉइंट नहीं पॉइंट टू का भी नहीं, बल्कि कहाँ पे पॉइंट टू का, अभी यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, जस्ट अ मिनट। ये देखें, यहाँ पे था पॉइंट एट नाइन फाइव, यहाँ पे पॉइंट एट नाइन नाइन, ठीक है, तो पॉइंट जीरो जीरो फोर का फर्क है, point four percent, point zero four percent. चलो इसको सभी को छोड़ो, पॉइंट फोर भी है अगर, तो दस हजार इमेजेस में से पॉइंट फोर कितना होता है?
सौ में से तकरीबन कोई एक क्वार्टर, मतलब क्वार्टर से मुराद पॉइंट फोर। तो अगर इसको आप मल्टीप्लाई करें दस हजार से तो कम से कम चालीस पचास इमेजेस तो बनेंगी ना कहीं पे जाके। तो इस वजह से पॉइंट्स भी मैटर करते हैं एक्यूरेसी के अंदर जब आपका डेटा सेट बड़ा हो, ठीक है। मतलब यहाँ पे आप चेक कर लें कि हमारे पास 105 शर्ट्स जो हैं वो हमारे पास फॉल्स नेगेटिव आई हैं, यहाँ पे एक सौ अट्ठावन थी, तो इसका मतलब कम हो गया डेटा हमारे पास जो गलत प्रेडिक्शन आ रही थी। नब्बे में से पचहत्तर, यहाँ पे पचास था तो यहाँ पे सतावन हो गई हैं, उन्नीस वाली यहाँ पे छब्बीस हो गई हैं। सो शिफ्ट हो गया कुछ एरर का chances, but at the end हमारे पास कुछ चीजें बेहतर हो गई हैं। So this is how you check. हमने सिर्फ मॉडल एक्यूरेसी के बारे में देखा है, प्रिसीजन और रिकॉल अभी बाकी हैं, वो वैसे ही हैं जैसे मैंने आपको बताया, मैट्रिक्स के अंदर आप डाल के उसे चेक कर सकते हैं, and then you will find a way out कि किस तरीके से प्रिसीजन और रिकॉल स्कोर को देखा जाता है। CNN आज यहाँ पे रुकता है हमारा। अब हम आगे चलेंगे आर एन एन पे, आर एन एन के ऊपर हम काम करेंगे और आर एन एन को समझ के आहिस्ता आहिस्ता फिर हम एल एस टी एम के ऊपर जाएंगे, एल एस टी एम को देख के फिर आगे मूव करेंगे। जारी बात है इमेज क्लासिफिकेशन इतनी ही नहीं है जैसे हमने दो दिनों में पढ़ ली है, बट स्टिल आपको जितना नॉलेज यहाँ पे मिल गया है, I think so अगर आप मेहनत करें तो आप ओरिजिनल डेटा पे भी काम कर सकते हैं। तो मैंने कल भी आपको रिकमेंड किया था कि आप लोग अगर अपना अपना एक डेटा सेट छोटे वाला उठा लें फैशन एमनिस्ट और एमनिस्ट से अलावा, क्योंकि जारी बात है ये deep learning का कश्ती और टिप्स का डेटा है बेसिकली इमेज क्लासिफिकेशन में, तो सेम रूल्स अप्लाई होते हैं दोनों में, सिर्फ मैथमेटिक्स डिफरेंट है। अगर आप यही काम किसी और इमेज पे करें और अट्ठाईस बाई अट्ठाईस की बजाय उसको तीस बाई तीस कर लें तो आपको सारा अंदाजा वैसे ही चलेगा। पिक्सल की वैल्यूज भी आर जी बी की बजाय कलर में कर लें उसे, तो आप कोई ज्यादा नहीं दस हजार इमेजेस कर लें, साठ हजार सत्तर हजार ना करें, कोई डेटा उठाएं उस पर ही एल्गोरिथम लगाएं और आज का दिन लें इस पे काम करें, इससे आपकी प्रैक्टिस होगी। तो कल को अगर आपके कोई क्वेश्चन हुए we will see that, otherwise we will be jumping to R N N. C N N खत्म हो गया है पढ़ने के लिए, लेकिन आपने इस पे प्रैक्टिस करनी है ताकि आपको जो क्वेश्चन हो आप वो पूछ सकें। बाकी मैं ग्रुप के अंदर मैसेजेस करता जा रहा हूँ बार बार, जो चीज़ आपको यहाँ पे लगता है मुझे कि क्लियर नहीं हुई तो उसको मैं एक मैसेज में कन्वर्ट करके चैट जीपीटी से पूछ, परप्लेक्सिटी से पूछ, कुछ पेपर्स उठा, फिर उसको टाइप करके उसको करेक्ट किया करके चैट जीपीटी से फिर दोबारा आपको भेजा जा रहा हूँ ताकि आपको डॉट प्रोडक्ट का पता चले, फिल्टर कैसे काम करते हैं उसका पता चले, एंड बाकी जो चीज़ें हैं CNN के अंदर वो आपको समझ आए। जारी बात है मॉडल्स बहुत ज़्यादा हैं, हमारे पास टाइम कम है, but still we will see कि हमने किस तरीके से Deep Learning को अडेप्ट करना है। कल से आर एन एन स्टार्ट है और इंशाल्लाह इस पे हम काम करेंगे। अब अगर आपने, बिल्कुल एक अच्छा क्वेश्चन है, एक बड़ा ज़बरदस्त क्वेश्चन आया कि रियल टाइम किसी शर्ट की इमेज को लेके अट्ठाईस बाई अट्ठाईस में कन्वर्ट करके ग्रे स्केल में करें, क्या वो इसे प्रिडिक्ट करेगा? Try it, it will predict, लेकिन ट्राई करें। इमेज वैसे होनी चाहिए जैसे वो उसने बताया हुआ है, ठीक है। ये नहीं है मतलब दूर से खींची और बस बात खत्म।
आपने साइडों से उसके बॉर्डर छोड़ने हैं और सेंटर वाले पिक्सल्स पे उसकी वैल्यू आनी चाहिए, ठीक है। आप बना के देखें उसको और ये इंशाल्लाह उसे प्रेडिक्ट करेगा। कैसे करना है प्रेडिक्ट, you know, आपने उसको सिंपली अपलोड करना है, अपलोड करने के बाद उसका डाटा मैट्रिक्स बना के उसे प्रेडिक्ट कर लेना है, ठीक है। जो, अ, लबीद का यहाँ पे है मैसेज के एक बेहतर है कि कल का दिन हम इसी एक शॉर्ट प्रोजेक्ट कर दें फिर आगे मूव करें। I would suggest कि कल आर एन एन करें, क्योंकि कल हमारे पास वेंसडे, थर्सडे एंड फ्राइडे, तीन दिन हम आर एन एन और एल एस टी एम पे लगाएं। वीकेंड हमारा पूरे का पूरा cnn और आर एन एन पे लगाया जाए, वो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि अगर मैं कल का दिन ऑफ करता हूँ तो सैटरडे संडे फिर मुझे दोबारा से क्लास लेनी पड़ेगी and that would be problem, ठीक है। ठीक हो गया, मैं यहाँ पे अब रिकॉर्डिंग स्टॉप करता हूँ। नेक्स्ट लेक्चर में हम।